पड़ा और ऐसे व्यक्ति को कर देना पड़ा रत्पुर से चुनावी सभा की सीधी तस्वीर दिल्ली में बैठे कॉंग्रेस के हर नेते को इस मंत्री की सच्चाई का पता है लेकिन फिर भी इस मंत्री के पास को ऐसी जानकारी है दिल्ली में बैठे हुए लोगों की भी कोई जानकरी है सब उसे कांपते हैं टिकड़ दे दिया है मैं आपको वादा करता हूँ यहाँ भाजपा की सरकार बनने के बाद उस राज को भी खोलने की कोशिश की जाएगी मेरे साथियों राजस्तान से कॉंग्रेस को सदा सरवदा के लिए हटाने की जरू होता है और हटाने का मतलब सिरब आपकी विदान सभा में उसका पराजे हो जाए इतना नहीं है जैसे दिवाली के त्योहारों में बैसे तो हमारी माताए बेहने गर में सफाई रोजा ना करती है लेकिन दिवाली के समय कौने कौने से छोटी छोटी जगा से भी इतनी सफाई करती है घर को चमका देती है जैसे दिवाली के त्योहार में माताए बेहने हर कोने की सफाई करती है ये चुनाओ भी वो दिवाली है हमने ऐसी सफाई करनी है ऐसी सफाई करनी है किसी कोने में भी कौंग्रेस बचनी नहीं चाहिए करोगे पक्का करोगे तब तो देव दिवाली ऐसी मनेगी ऐसी मनेगी साथियों कौंग्रेस के साथन में दलीतों के खिलाब भी अत्याचार के नए रिकार्ड बन रहे है कौंग्रेस स्वभाव से ही दलीत विरोधी है मैं एक सबसे ताजा उदाहरन आपको देता हूँ अभी हाल में ही देश को पहला देश को पहला दलीत मुख्य सुचना आयुक्त मिला चीफ इनफर्मेशन कमिश्टर उनका नाम है हीरालाल सामरिया जी ये दलीत का बेटा हीरालाल ये आपके इसी डीक गाउं के रहने वाले हैं ये डीक थोड़े समय पहला तक भरुची ये हमारे भरतपुर जिले का हिस्सा हुआ करता था लेकिन दुर्भा कि ये है कि कॉंग्रेस को एक प्रतिभाशाली दलीत अधिकारी की नियूक्ती भी पसंद नहीं आई इसके लिए जो मिटिंग रछी गई थी उसका भी कॉंग्रेस ने बाइकोट किया कॉंग्रेस एक दलीत अफसर को उचे पत पर पहुंचते हुए देख ही नहीं सकती है ये वही कॉंग्रेस है जिसने रामनाथ कोविज जी का विरोथ किया था ये वही कॉंग्रेस है जिसने बाबा साब आम बेड़कर को हमेशा अप्मानित किया कॉंग्रेट ने दो दो बार बाबा साहब को चनाओं में हराया उन्हें राजनिती से दूर करने की कोशिश की जब कि ये भाजपा है जो बाबा साहब से जुड़े पुन्यस सलों को पंच तीर्थ के तौर पर विश्शित कर रही है बाबा साहब के बाद दसकों दूसरा दलीत कानून मंत्री भी भाजपान ने ही बनाया है हमारे राजस्तान के ही अरजुन राम मेगवाल जी आद देश के बड़े बड़े कानूनों को बनाने में बड़ी भूमी का निभा रहे है मेरे परिवार जनो आपका सपना आपका सपना आपका सपना ही मोदी का संकल्प है